हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? स्टूडेंट्स, मैं आशा करता हूं आप लोग सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम अपना चैप्टर नंबर थर्टीन पढ़ रहे हैं और चैप्टर नंबर थर्टीन में एम सी क्यूज़ फॉर प्रैक्टिस, जो कि पेज नंबर 272 के ऊपर आपके दिए हुए हैं। तो स्टूडेंट्स, हम अपना क्वेश्चन नंबर वन देख लेते हैं। तो इसमें दे रखा है if a regular polygon has n sides, एक रेगुलर पॉलीगन है जिसमें एन साइड्स हैं, then it's a number of symmetrical lines is, तो उसमें लाइन ऑफ सिमेट्री कितनी होंगी? तो स्टूडेंट्स, अगर आपकी रेगुलर रेगुलर पॉलीगन है तो जितनी उसमें साइड्स होती हैं उतनी ही उसकी लाइन ऑफ सिमेट्री होती है। तो यहाँ पे उसमें साइड्स कितनी एन है, ठीक है, तो एन है तो उसकी लाइन ऑफ सिमेट्री जो है वो कितनी होंगी, एन ही होंगी। तो इसका ऑप्शन कौन सा सही रहेगा आपका, सी ऑप्शन सही रहेगा, ठीक है। स्टूडेंट्स, जैसे हमारा जो पॉलीगन इसमें हमने जैसे पेंटागन लिया है, रेगुलर पेंटागन करते हैं तो इसमें पांच साइड होती हैं, तो इसके लाइन ऑफ सिमेट्री पांच होती है। अगर हेक्सागन, रेगुलर हेक्सागन की बात करते हैं तो इसमें साइड्स कितनी होती हैं, छः होती हैं, तो इसमें लाइन ऑफ सिमेट्री या सिमेट्रिकल लाइन से वो भी छः ही होती हैं। अगर आपका ऑक्टागन की बात करते हैं तो ऑक्टागन जो है उसमें रेगुलर ऑक्टागन में आपकी एट साइड होती हैं, तो उसमें लाइन ऑफ सिमेट्री भी कितनी रहेंगी, एट ही रहेंगी, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, इस तरह से जितनी साइड्स होती है रेगुलर पॉलीगन में उतनी ही उसकी लाइन ऑफ सिमेट्री यानी सिमेट्रिकल लाइनों होती हैं। अब स्टूडेंट्स, हम अपना सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन में which of the following figure has infinitely many number of line of symmetry, यानी आपकी बहुत सारी लाइन ऑफ सिमेट्री किस फिगर में होती है वो आपको बताना है। तो इसमें पहला ऑप्शन दे रखा है a circle, a regular octagon, regular octagon है उसमें तो फिक्स होती हैं, ठीक है। स्केलन ट्रायंगल में शायद एक, स्केलन ट्रायंगल में एक भी नहीं होती है यहाँ पे, और इंग्लिश अल्फ़ाबेट एस इसमें भी आपकी लाइन ऑफ सिमेट्री एक भी नहीं होती है। तो आपका ये इनफाइनाइट की बात करते हैं, infinitely many number of line symmetry, तो यहाँ पे सर्कल आएगा, तो इसका ऑप्शन ए है वो सही आ जाएगा। सर्कल में जो लाइन ऑफ सिमेट्री होती है इनफाइनाइट होती हैं, बहुत सारी होती हैं जिनकी काउंटिंग पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अब स्टूडेंट्स, हम लोग अपना थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन में क्या है, a square has a rotational symmetry of order, एक स्क्वायर है उसमें रोटेशनल सिमेट्री का ऑर्डर कितना होता है, तो स्क्वायर में जो रोटेशनल सिमेट्री है उसका ऑर्डर कितना होता है, चार होता है, फोर होता है। ये आपको फिक्स है, याद रखना पड़ेगा, क्योंकि स्क्वायर है आपकी रेगुलर पॉलीगन फोर साइडेड होती है, फोर साइडेड रेगुलर पॉलीगन होती है, तो इसमें यहाँ से आ, उसकी जो रोटेशनल सिमेट्री का ऑर्डर है वो कितना होता है, फोर होता है, ठीक है। अभी स्टूडेंट्स हम लोग अपना फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन में हमें क्या करना है, which of the following letter has the reflection symmetry, reflection symmetry about both the horizontal and vertical mirror. इनमें से कौन कौन सा अल्फ़ाबेट है जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल मिरर के अकॉर्डिंग जो लाइन ऑफ सिमेट्री होती है वो होती है। तो यहाँ से हम लोग देखते हैं, यहाँ से ए है उसमें ये वर्टिकल में होता है, यहाँ पे ये वाला, बी में हॉरिजॉन्टल में, इसमें वर्टिकल में, और एच जो है उसमें हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल दोनों होता है। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन सी सही आ जाएगा। जैसे हमारा एच ये है तो इसमें एच में यहाँ से ये होगी लाइन ऑफ़ सिमेट्री एक तो ये, ठीक है? ये तो कौन सी हो गई ये? हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में लाइन ऑफ़ सिमेट्री ऐसे ही होगी, ठीक है? तो इसमें हॉरिजॉन्टल भी और वर्टिकल भी दोनों हैं तो यहाँ पे एच आपका ऑप्शन सही आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स इस तरह से हम लोग अपना ये वाला क्वेश्चन कर सकते थे। अब स्टूडेंट्स हम अपना फिफ्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो फिफ्थ क्वेश्चन में क्या है? A figure has a rotational symmetry of order more than one. एक फिगर है जिसमें रोटेशनल सिमेट्री है, उसका ऑर्डर एक से ज़्यादा है। The angle of rotation can be, तो उस फिगर का एंगल ऑफ़ रोटेशन है वो क्या हो सकता है। तो स्टूडेंट्स हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आपका जो कंप्लीट रोटेशन है वो 360 पे होता है। तो 360 और जितने डिग्री पे अगर ये जैसे हम 21 से इसको डिवाइड करते हैं तो आपका होल नंबर नहीं आता है, 22 से इसको डिवाइड करते हैं तो भी आपका पूरा पूरा नहीं आता है, इसमें कटने के बाद फ्रैक्शन में आ जाता है। यहाँ पे 23 से करते हैं तो भी, 24 से इसको जब कट करते हैं तो देखते हैं यहाँ से 12 टू जा और 12 थ्री जा ये जीरो आ गया, फिर टू वन जा और ये फाइव, तो 15 आ गया ना, पूरा पूरा ये 15 आपका नेचुरल नंबर आ गया ये यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से ये जो है आपका ये कहाँ से आया, ये 24 से आया। तो कोई भी आपका फिगर जिसमें जो order of rotational symmetry one हो, order of rotational symmetry more than one हो, तो उसमें उसके जो पॉसिबल एंगल है वो क्या क्या हो सकते हैं आपका 24 हो सकता है इसमें 24, क्योंकि इसमें जब 360 इसको डिवाइड 360 और इसको डिवाइड करते हैं तो इसमें आप कंप्लीट नंबर नहीं आता है, इसमें भी नहीं आता है, इसमें भी नहीं आता है, तो इसमें 24 में 15 आपका कंप्लीट नंबर होल नंबर आ गया इसमें, ठीक है, पॉजिटिव नंबर आ गया नहीं, तो ये आपका 24 वाला ऑप्शन है सही हो जाएगा, ठीक है। आपको क्या करना है कि जितने भी डिग्री के एंगल दे रखे होते हैं वो 360 से उसको 360 और उसको डिवाइड करके देख लेना आपका, अगर आपका डिवीजन कंप्लीट हो जाता है, पूरा पूरा भाग हो जाता है, तो इसमें वही ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये कर लेना है। अब स्टूडेंट्स हम अपना होमवर्क का देख लेते हैं। तो होमवर्क में आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, होमवर्क में आपको solve M C Qs of chapter thirteen in rough notebook, जो कि पेज नंबर 272 पे दिए हुए हैं। Thank you students.